वर्तमान समय में मेरी तैनाती महिला आरक्षी के पद पर थाना खजूरिया, जिला रामपुर में चल रही है। मैं आप सभी से इस प्रशासन का जो काला सच है, वही बताने जा रही हूँ। खाके की आड़ में ये भेड़िए छुपे हुए हैं, जो इस चीज़ की धमकी दिखाते हैं कि हम प्रशासन में रह के क्या कर सकते हैं। और मेरी पूरी स्कूटी एक लाख रुपए का नुकसान हो गया, दूसरे ने तोड़ दी, लेकिन ये उसके खिलाफ मुकदमा करने को तैयार नहीं है। इन लोगों में खास आदत होती है, अगर कोई इनके खिलाफ बोलता है ना तो ये उसके स्कूटी विस्कूटी की डिग्गी हुई या उसका घर हुआ, वहाँ पे किसी भी आदमी को लगा के ना तमंचा रखवा देंगे या कुछ भी रखवा देंगे। ये इस प्रशासन का काला और कड़वा सच है। और अगर ये किसी को पकड़ के भी ले आते हैं क्षेत्र में से और फ्री में कोई छुट के चला जाता है तो इन्हें रात भर यही दर्द रहता है कि हाँ वहाँ से एक हज़ार रुपये नहीं मिले।
इस अनुशासनहीनता के लिए उसे निलंबित किया गया है। विभागीय कार्रवाई चल रही है।
आदाब, नमस्कार, मैं वसीम अख्तर और आप देख रहे हैं the leader Hindi. UP के जिला रामपुर में कभी चाकू चला करते थे और बनते भी थे, जो बॉलीवुड की फिल्मों में भी दिखते थे। उसी चाकू के शहर की अब जुबान मशहूर है, तेज़ और तीखी भी। नेताओं की ज़ुबान आपने सुनी है, किसी का नाम नहीं ले रहे, आप जानते ही हैं। आइए आपको एक महिला कांस्टेबल की ज़ुबान से रूबरू कराते हैं, जो अपने ही महकमे की दरपर्दा बातों पर चली है। सिपाही के शब्दों को सुनिए, उनके दर्द को महसूस कीजिए और जानिए कि वो आखिर क्यों अपने ही थाने के इंस्पेक्टर से खफा हैं। इसके बाद आपको इस ज़ुबान के चलने के अंजाम से वाकिफ़ कराएंगे।
दोस्तों, मेरा नाम आरजू है, मैं ज़िला बिजनौर की रहने वाली हूँ और वर्तमान समय में मेरी तैनाती जो है महिला आरक्षी के पद पर थाना खजूरिया, जिला रामपुर में चल रही है। मैं आप सभी से इस प्रशासन का जो काला सच है वही बताने जा रही हूँ। खाके की आड़ में ये भेड़िए छुपे हुए हैं, जो इस चीज़ की धमकी दिखाते हैं कि हम प्रशासन में रह के क्या कर सकते हैं। मेरा मुकदमा नहीं दर्ज कर रहा है खजूरिया थाने का एसओ जो है, और उल्टा मुझे ही धमकी दे रहा था कि गलत सलत रिपोर्ट लगा के मुझे ही सस्पेंड करा देगा और ज़िला चेंज करा देगा। जिस अधिकारी को भी मैं अपनी शिकायत करती हूँ तो वहीं मुझसे पहले ही मेरी शिकायत कर देता है। और अगर मैं किसी टोल फ्री नंबर पे भी कॉल करती हूँ तो उस पर भी मेरी कोई सुनवाई नहीं होती है। और जब मैं थाने जाती हूँ तो मुझे और धमकी देता है उल्टा सस्पेंड कराने की, थाने से हटाने की। आठ दिन सात दिन हो गए होंगे लगभग मेरा प्रार्थना पत्र रखे रखे खजूरिया थाने में, लेकिन उस पर अभियोग पंजीकृत नहीं कर रहा। मेरी तो मेहनत की कमाई का नुकसान हुआ है तो इन लोगों को दिखाई नहीं दे रहा, अंधे हैं। और अगर ये किसी को पकड़ के भी ले आते हैं क्षेत्र में से और फ्री में कोई छुट के चला जाता है तो इन्हें रात भर यही दर्द रहता है कि हाँ वहाँ से एक हज़ार रुपये नहीं मिले। और मेरी पूरी स्कूटी एक लाख रुपए का नुकसान हो गया, एक्सीडेंट कर दिया, तोड़ दी दूसरे ने, लेकिन ये उसके खिलाफ मुकदमा करने को तैयार नहीं है। और मुझे पाँच छः दिन हो गए, तो कहाँ जाऊँ मैं? कहीं नहीं जाऊँगी मैं जो हूँ।
उच्च अधिकारियों के भी यही हाल हैं, वे भी सुनवाई नहीं करते। तब कोई वीडियो पोस्ट कर देता है कहीं पर तो तब उन्हें लगता है हाँ हम तो ये कर देते, हम तो वो कर देते। तो इन लोगों की ना एक चैन बनी हुई होती है, जिस चैन के थ्रू जो है ये सामने वालों को मानसिक रूप से परेशान करते हैं। जैसे मुझे कर रहे हैं, मेरी भी छः सात दिन से सुनवाई नहीं हो रही है। और अगर इनकी कहीं को नहीं चलती तो उल्टे मुकदमों में फंसा देते हैं दूसरों को। इसीलिए मैं आप सभी से बताना चाह रही हूँ, मेरे पास ऐसा कोई अवैध शस्त्र तो है नहीं है जिसके लिए ये मैं उस पर मुकदमा भी लगा दें, क्योंकि इन लोगों में खास आदत होती है, अगर कोई इनके खिलाफ बोलता है ना तो ये उसके स्कूटी विस्कूटी की डिग्गी हुई या उसका घर हुआ, वहाँ पे किसी भी आदमी को लगा के ना तमंचा रखवा देंगे या कुछ भी रखवा देंगे। ये इस प्रशासन का काला और कड़वा सच है। अब मैं इन लोगों से बहुत परेशान आ चुकी हूँ, मेरी कोई सुनवाई नहीं हो रही है।
अपने ही महकमे पर बरसने वाली महिला कांस्टेबल को निलंबित कर दिया गया है। विभागीय कार्रवाई भी शुरू हो गई है। ये जानकारी एसपी rampur राजेश द्विवेदी ने दी है।
थाना खजूरिया में एक महिला आरक्षी है जिसका एक अन्य आरक्षी से स्कूटी के एक्सीडेंट को लेकर विवाद हुआ था, जिसका <clears throat> रेजोल्यूशन हो रहा था। इसी बीच किसी उतावलेपन में उसके द्वारा एसओ से मिसबिहेव किया गया और उस पर हमलावर हुई। इस अनुशासनहीनता के लिए उसे निलंबित किया गया है। विभागीय कार्रवाई चल रही है। जांच से जो भी तथ्य सामने आएंगे उसी हिसाब से अग्रिम कार्रवाई की जाएगी। जैसा मैंने आपको बताया कि बात तो मात्र इतनी थी कि स्कूटी का एक्सीडेंट हुआ था जिसके संबंध में निदान किया जा रहा था। अब उसने किस माइंडसेट में और किस तरह से ये हरकतें की हैं, ये जांच का विषय है जो कि जांच चल रही है।
सर तो मिर्ची डाल के डंडे से मारपीट भी की है थाना अध्यक्ष के साथ में।
मैंने आपको बताया मिसबिहेव किया गया हम और हमलावर हुई, ये सभी तथ्य जांच में आएंगे।
पहले भी कुछ इस तरह की घटना हो चुकी है उनके साथ?
ऐसा कुछ जानकारी मिल रही है कि पहले भी कुछ ऐसी घटनाएं की गई, ये सभी चीज़ें जांच में सामने आ जाएंगी।
तो महिला को निलंबित कर दिया गया था।
जी जी।
दरअसल ये पूरा मामला एक स्कूटी से जुड़ा है, जिसका जिक्र अपने वीडियो में सिपाही आरज़ू भी कर रही हैं। उनकी स्कूटी एक महिला कांस्टेबल मांग कर ले गई थी। रास्ते में एक्सीडेंट होने से स्कूटी क्षतिग्रस्त हो गई। अपनी एक लाख की स्कूटी टूटने का आरज़ू मुकदमा दर्ज कराना चाहती हैं, लेकिन rampur के जिस खजूरिया थाने में वो तैनात हैं वहां उनकी सुनवाई नहीं हो रही है। इल्ज़ाम है कि इंस्पेक्टर के इनकार पर आरज़ू उन पर डंडा भी चला चुकी हैं। कहा तो यहाँ तक जा रहा है कि इंस्पेक्टर की आंखों में मिर्च भी झोंक दी थी। खैर, पुलिस में जुबान चलाने को अनुशासनहीनता माना जाता है। फिलहाल आरज़ू निलंबित हुई हैं, आगे उन पर बड़ी कार्रवाई भी हो सकती है। एसपी ने अपनी बाइट में इसके संकेत भी दिए हैं। क्या कार्रवाई होगी उसके लिए थोड़ा इंतज़ार कीजिए। सिपाही के तीखे तंज सुनिए और देखते रहिए the leader Hindi, खरी बात मजबूती के साथ।